जय जोहार संगवारी हो, आप मन के स्वागत है Suman Recipe and Creativity में। त मैं आज लेके आए हूँ सलगा बड़ा के रेसिपी जो बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होथे, एकदम दादी नानी वाला तरीका से बना के तैयार करे हूँ। जब भी हमार घर में सब्जी नहीं रहा है तब एला बना के तैयार कर सकथव, या कुछ अलग खाए के मन करथे तब भी एला बना के तैयार कर सकथव। त मैं एमेर ले हूँ उड़ीद के दाल, मैं छिलका वाले उड़ीद के दाल ले हूँ संगवारी हो। आप मन चाहो त बिना छिलका वाले उड़द के भी दाल ले सकथव। उड़द के दाल ला बहुत ही अच्छा से पहले साफ कर लेना है, एला रगड़ रगड़ के एक से दो बार धो लेना है। धोए के बाद हम जतका दाल ले हन ओकर से डबल हमला पानी एमा डाल के एला रात भर के लिए भिगा के रख देना है। आप मन चाहत हो तो पाँच से छः घंटा के लिए भी एला भिगा के रख सकत हो। अगर अतका भी टाइम नहीं है तो एला गर्म पानी में एक से डेढ़ घंटा के लिए भिगा के रख सकत हो। ये बहुत ही अच्छा से भीग के तैयार हो जाथे। त मैं एला रात भर के लिए ढक के रख दे हूँ, भीगा पानी डाल के ये बहुत ही अच्छा से भीग जाही। एमेर देखो संगवारी हो, रात भर हो चुके हे, ये बहुत ही अच्छा से भीग के तैयार हो गए हे, एकदम ऊपर तक आ गए हे। अब एकर छिलका बहुत ही आसानी से निकल जाही, जैसे ही हम हल्का हल्का हथेली से रगड़बो तो बहुत ही आसानी से छिलका निकल जाही। ऐसे ही एला रगड़ के धो लेना है और धो के बाद एला पीस लेना है। मैं एमेर पीस के तैयार कर ले हूँ। अब एकर बाद हम एमा कुछ मसाला डालबो। मैं एमेर पीसे हुए मिर्ची, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डाल देता हूँ। आप मन चाहो तो एमा धनिया के पाउडर भी डाल सकता हो और कुछ मसाला भी डाल सकता हो। मैं एला एकदम सिंपल तरीका से बनावत हूँ। आप मन चाहत हो तो हरा मिर्ची छोटे-छोटे काट के और प्याज ला भी छोटे-छोटे काट के एमा डाल सकता हो, एकर स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाही। और यही में एक चुटकी सोडा डाल देना है, एकर से बहुत ही अच्छा बन के तैयार होथे, ये चिपटाहा नहीं होए और बहुत ही अच्छा मुंह में घुल जाने वाला बन के तैयार होथे। अब एला अच्छा से फेंट लेबो संगवारी हो, और एला थोड़ा साइड में रख देथन। अब मैं हा एमेर आधा प्याज ले हूँ, एला एकदम बारीक बारीक काट लेना है। आप मन चाहो तो यही में टमाटर भी बारीक बारीक काट के तैयार कर सकत हो। एमेर मैं हा बारीक बारीक अच्छा से काट ले हूँ प्याज ला। यही मेर मैं दो ठन हरियर मिर्चा और दो ठन सूखा मिर्चा ले हूँ। तो सूखा मिर्चा ला ऐसे ही हाथ से तोड़ लूँ दो दो टुकड़ा में, और हरियर मिर्चा ला ऐसे ही बीच से चीरा लगा देबो। एकर से एकर स्वाद बहुत ही अच्छा आथे। सूखा मिर्चा जरूर से डालहु संगवारी हो, काबर की खट्टा सब्जी में एकर स्वाद एकदम बढ़ जाथे। अब एमेर में हा मीठा नीम के पत्ती ले हव, एला जरूर से डालहु संगवारी हो, एकर से कढ़ी में बहुत ही अच्छा स्वाद आथे। यही मेर मैं हा थोकन हरियर धनिया के पत्ती ले लेथव और वो ला बारीक बारीक काट लेथव। अब एमेर गैस ला जला के कढ़ाई रख देबो और जैसे ही कढ़ाई गरम हो जाही त हम एमा थोड़ा से तेल डाल देबो। अपन जरूरत के हिसाब से तेल डाल देना है। तेल जैसे ही गरम हो जाही तब एमेर सरसों डाल दे हव संगवारी हो। सरसों अच्छा से तड़क गे तब एमेर सूखा मेथी के पत्ता डाल दे हव। आप मन चाहो त मेथी के दाना भी डाल सकथव। ओकर बाद हरियर मिर्ची अउ सूखा मिर्ची ला डाल के कटे हुए प्याज ला डाल देना है अउ मीठा नीम के पत्ता ला डाल के एला अच्छा से चला लेना है। एला ढक देना है दो मिनट के लिए। दो मिनट में बहुत ही अच्छा से एकर कलर ह चेंज हो जाथे। तब यही मेर हमला टमाटर ला डाल देना है। मैं टमाटर ला पीस के डालत हव, एकर से सब्जी के कलर बहुत ही अच्छा आथे अउ बहुत जल्दी पक के तैयार होथे। अब एला ढक देना है और एला मीडियम आंच में अच्छा से दो से तीन मिनट के लिए एला बहुत ही बढ़िया से भूंज लेना है। अब एमेर मैं हा हल्दी के पाउडर डालत हव अपन जरूरत के हिसाब से, अउ मैं लाल मिर्ची अउ नहीं डालव संगवारी हो, काबर कि एमेर सूखा मिर्ची हरियर मिर्ची डाले हव, साथे में पीठी में भी एमा लाल मिर्ची डलाए हे। अब यही मेर मही ला डाल देना है और जरूरत के हिसाब से पानी डाल देना है। मैं एमेर दो गिलास पानी डाले हव। अब एला मीडियम आंच में बहुत ही बढ़िया से पका लेना है। जब तक एमा उबाल नहीं आ जाए तब तक एला चलाते रहना है, काबर कि हम एला छोड़ देबो त यह मही फट जही एमेर और ये दिखे में बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखे। अब उबाल आ गए तब लगातार चलाना जरूरी नहीं है। अब एमेर हम स्वाद अनुसार नमक डाल देबो। जैसे ही उबाल आही तब एमा नमक डालना है, पहली से नमक नहीं डालना है, नहीं तो एमेर मही ह फट जाथे। अब हम पीठी ला बड़ा बना के एमे डाल लेबो संगवारी हो। ऐसी बड़ा के आकार में डाल लेना है और ये डबके के बाद ही एला डालना है और एला बहुत ही अच्छा से पका लेना है। लगभग सात से आठ मिनट तक एला अच्छा से पका लेना है। एकर से स्वाद बहुत ही बढ़िया आथे। एला मीडियम आंच में सात से आठ मिनट तक के लिए पका लेना है और एला चम्मच पहली से नहीं चलाना है। जब सात से आठ मिनट हो जाही तभी एमा चम्मच चलाना है, नहीं तो पूरा बड़ा ह टूट के फेंटा जाही। एमे देखो गरम गरम सलगा बड़ा बन के तैयार है और ये भात के संग में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगथे। आप मन भी एक बार ज़रूर से बना के तैयार करहु और आज के रेसिपी कैसे लागिस मोला कमेंट में ज़रूर बताहू। और देखो बहुत ही आसानी से यह टूट जाथे और एकदम मुंह में घुले वाला बन के तैयार हो हे। ये हमार छत्तीसगढ़ के फेमस डिश है संगवारी हो। कैसे लागिस कमेंट करके ज़रूर बताहू। उम्मीद है आज के रेसिपी जरूर से पसंद आइस होही। पसंद आइस होही तो वीडियो ला लाइक कर दुहू, चैनल ला सब्सक्राइब कर दुहू और अपन संगी संगवारी मन करा शेयर कर दुहू। फिर मिलथन अगला वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, धन्यवाद।